अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। इस वीडियो में Saudi council of engineer के बारे में बात करेंगे। देखिए, मुझसे कई लोग पूछते हैं कि Saudi council of engineer में किनको membership लेना चाहिए, जैसे सब्बाक हो गया, कारपेंटर हो गया, वो लोग भी कमेंट करके मुझसे पूछते हैं कि क्या मैं Saudi Council में membership ले लूँ, मुझे भी लेना पड़ेगा। कई लोग जिनका लेबर का इकामा है वो लोग भी पूछते हैं कि shanewar भाई क्या मैं Saudi Council के लिए अप्लाई कर सकता हूँ। सबसे पहले तो आप ये समझिए कि Saudi council of engineer में रजिस्ट्रेशन करने की ये जो नौबत आई वो किस लिए आई। एक्चुअली ये ज़रूरी है उन लोगों के लिए जिनका इकामा Saudi council of engineer का बॉडी से लिंक है। देखिए, Saudi Arab में कानून बदल गया है 2019 से ही। इस कानून में Saudi की हुकूमत जो है अब आइडेंटिफाई करना चाह रही है कि कौन-कौन से लोग स्किल्ड हैं और कौन-कौन से लोग नहीं हैं। अगर मैं टेक्निकल सेक्टर की बात करूं तो यहाँ की हुकूमत अब जानना चाह रही है कि जो टेक्नीशियंस काम कर रहे हैं वो सच में क्वालिफाइड हैं या नहीं, या फिर ऐसे ही कोई भी आके काम कर रहा। ठीक है, तो इन्होंने कानून क्या बना दिया, कुछ प्रोफेशंस बना दिए जिसमें ज़्यादातर टेक्नीशियन फन्नी जितना भी इकामा है उन सबको Saudi Council का बॉडी से लिंक कर दिया। उनका इकामा नहीं बनेगा जब तक वो Saudi Council में membership नहीं लेंगे। ठीक है, ये ज़रूरी कर दिया और ये कोई फ्री में नहीं किया है। इसमें membership लेने के लिए आपको 500 रियाल एक बार का जो रजिस्ट्रेशन फ़ी है वो पे करना होता है और 200 रियाल आपको हर साल पे करना पड़ेगा जब तक आप Saudi Arab में काम करोगे। तो ये फ्री का नहीं है, इसको याद रखिए। अब जो मेरे भाई पूछते हैं कि Saudi Council में मैं membership ले लूँ, तो आपको ये चीज़ जानना चाहिए कि Saudi Council का जो membership है वो फ्री में नहीं मिलता, इसके लिए आपको पे करना पड़ेगा, आपका पैसा लगेगा। बहुत सारा कंपनी वाला देता नहीं है तो आपको खुद से भी करना पड़ सकता है। ठीक है, और मैंने क्लियरली बता दिया कि Saudi council of engineer में रजिस्ट्रेशन उन लोगों को इकामा रिन्यू करने के लिए करना पड़ रहा, नहीं तो इकामा रिन्यू नहीं होगा, जिनका भी बॉडी लिंक है Saudi council of engineer के साथ में। तो यहाँ पे अब आप खुद डिसाइड करो कि आपको membership लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अगर आपका इकामा लेबर का है तो लेबर का इकामा तो इसे ही बनेगा, अगर फिर भी आप खुशी से लेना चाहोगे तो आप ले सकते हो। रहा बात कारपेंटर प्लम्बर का, तो उन लोगों के लिए अभी तक membership लेने की नौबत नहीं आई है, उनका बिना membership का भी इकामा रिन्यू हो जाएगा, हो जा रहा है। जिन लोगों को लाजमी चाहिए membership Saudi council of engineer में, जिनका इकामा बिना membership का रिन्यू नहीं होगा, इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। मेरे चैनल पे Saudi council of engineer का प्लेलिस्ट है, आप वो प्लेलिस्ट में जाके बाकी वीडियोस को भी देख लेना, वो वीडियो से आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो I hope जिन लोगों का डाउट रहता है वो क्लियर हो गया होगा कि किनको membership लेना चाहिए। मिलता हूँ फिर अगली वीडियो में, ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.